Hello dosto, स्वागत है आप लोगों का अपने YouTube channel R D study centre में। आज मैं आपको ऐसा चीज़ बताने जा रहा हूँ जो आपको पढ़ने का मन नहीं लगता है तो अंदर से एक आवाज़ आएगा आ कि अब पढ़ना चाहिए, आपके अंदर वो चीज़ आ जाएगा, माइंड में सेट हो जाएगा, नहीं अब हमें कुछ करना चाहिए, ये आदमी ऐसे बन सकता है तो हम क्यों नहीं बन सकते, क्योंकि हम इंडियन हैं, कुछ भी कर सकते हैं। वो चीज़ क्या है, आइए पूरा हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। देखिए पहला चीज़ हमने लिखा है चींटी। चींटी को सब लोग देखा है, चींटी को सब लोग देखना है, वो 24 घंटे या बार बार अपने काम में लगी रहती है। क्यों? क्योंकि वो आने वाला उनको माइंड में सेट करेगी कि अभी हम लोग बैठेंगे तो आने वाला समय में हमको भूखा रहना पड़ेगा, इसलिए वो हमेशा है ना भोजन की तलाश में इधर उधर भटकती रहती है। अगर वो दीवार पर चढ़ती हैं, अगर वो दीवार पर चढ़ती है है ना, 5 या 10 बार फिसलती है तभी वो अपने हार मानना नहीं मारती, उसका एम बन जाता है। मान लीजिए आप उस देखते, मान लीजिए आप चींटी यहाँ पर है, उसका टारगेट है कि यहाँ, यहाँ, यहाँ जाना है, आप आंस, आप हाथ ऐसे रखिएगा ना, वो अपने डायरेक्शन चेंज कर लेगी, मतलब वो कभी भी रुकना नहीं चाहती। उसका एम है जहाँ पर वो जाएगी तो जाएगी, उसका एम बैठ गया। इसलिए आप भी इस चींटी से सकिए कि आप भी एक एम बनाइए आने वाला समय में। मान लीजिए किसका आपका एनडीए टारगेट है तो आप एनडीए का टारगेट बनाइए, पूरा फोकस कीजिए। कोई बोले या नहीं, कोई आपको बात को माने या ना माने, लेकिन आप अपने पर विश्वास रखिए। चींटी को कोई क्या कहता है, नुकसान पहुंचाता है तभी वो हार नहीं मानती, इसलिए आपको भी कोई नुकसान पहुंच जाएगा। ए बोलेगा कि ए तुमसे कुछ नहीं होगा, लेकिन आपको हार नहीं मानना है, लेकिन आपको हिम्मत दिखाना है कि नहीं हम कर सकते हैं क्योंकि हम इंडियन है। दूसरी बात हमने लिखा सूर्य। सूर्य जब सुबह में उगता है तो आ, कितना आसान लग, अच्छा लगता है। धीरे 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 वो क्या आता है, दोपहर में और गर्म हो जाता है, दोपहर में जाता है और गर्म होता है। लेकिन इस हम लोग को शिक्षा, शिक्षा क्या मिली, इस हम लोग को शिक्षा ये मिली कि सूर्य जितना ही गर्म होता है, सूर्य जितना ही गर्म होता है उतना ही चमकता है। सोचो अगर एक सूर्य पूरे विश्व को प्रकाशित कर सकता है, एक सूर्य पूरे विश्व को प्रकाशित कर सकता है, तो हम क्यों नहीं कर सकते? हम भी वैसा नाम करेंगे, हम भी वैसा काम करेंगे कि लोग हमें भी जाने। अगर सूर्य इतना कुछ चमक सकता है, जितना गर्म होता है उतना ही क्या होता है पिघल, जितना गर्म होता है उतना ही प्रकाश देता है। इसलिए आप भी उतना पढ़िए, आगे बढ़िए, क्योंकि यही समय है कुछ करके दिखाने का मेरे दोस्तों। दूसरी बात मैंने लिखा है रास्ता। आप कहीं पर पहाड़ी इलाका में जा, जा, जाते होंगे, जाते होंगे ना, तो लग, आप यहाँ पर है ना, लग, लगेगा कि नहीं पहाड़ यहाँ पर है, फिर आप यहाँ पर जाइएगा ना तो लगेगा पहाड़ यहाँ पर है, यहाँ पर पहुँचेगा तो लगेगा पहाड़ यहाँ पर है। मतलब कि आपको रास्ता दिख, पहाड़ क्या कहते हैं, रास्ता दिखाते हैं। आप पहले वहाँ पहुँचिए, वहाँ पहुँचने के बाद आपको अगला रास्ता दिखाई देगा, है ना। तो वहाँ रास्ता से हम लोग को क्या शिक्षा मिली है कि आपको मान लीजिए जाना है पटना, तो एक टारगेट बना लीजिए कि मुझे पटना जाना है। आप पटना को पहले माइंड में सेट हो गया कि मुझे पटना जाना है, तो आप पहले दानापुर पहुंचिए, दानापुर के बाद कोलियरपुर पहुंचिए, तब तो पटना जाएगा। उसी तरह क्या होता है रास्ता में, आपको पहले यहाँ जाना है तो पहले यहाँ तो पहुँचिए, यहाँ पहुँचने के बाद आपको दूसरा रास्ता मिलेगा। यानी कि आप पहुँचे नहीं वहाँ पर सोच रहे हैं कि रास्ता ढूंढे, ये तो असंभव है। इसलिए आपको रुकना नहीं है। देखिए जाते जाते एक और बात आपसे बता दूं कि टॉपर बनना, टॉपर एक बार बनना कोई बड़ी बात नहीं है। टॉपर एक बार बनना कोई बड़ी बात नहीं है, टॉपर पर अड़े रहना बड़ी बात है, बड़ी बात है। मान लीजिए कि कोई लोग पहला बेंच और आखिरी बेंच में आपसे कोई पूछेगा कि अंतर क्या होता है, पहला बेंच और आखिरी बेंच में आप लोग बढ़ते हैं ना, तो अंतर क्या है? अंतर कुछ नहीं है। अगर पहला और आखिरी बेंच को एक सर्कल बना दिया जाए, एक सर्कल बना दिया जाए, एक वृत्त बना दीजिए, तो पता चलेगा कि पहला बेंच और आखिरी बेंच कौन है। उसी तरह आपका लाइफ है। आप ये मत समझिए कि हम आगे बढ़ते हैं तो ज़्यादा पढ़ लिए, पीछे बढ़ते नहीं, आपको बस समझने की नज़रिया है कि आप कितना समझते हैं, ठीक है। आज का Motivation Story हमने इतना रखा, कल हम लोग और कुछ बातें जानेंगे, है ना, एम को लेकर, आपका टारगेट को लेकर। चलिए तो मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद एंड thanks for watching सबको, बाय बाय।